जब भी मन में कोई ख्याल पैदा हो, थॉट पैदा हो, उस पर एक्शन लेने से पहले, उस पर चिंतन करने से पहले ये बातें सोच लेना। क्या ये ख्याल मेरे जीवन के प्रवाह को बढ़ा रहा है? मुझे कुछ बेहतर करने में मदद कर रहा है? कोई बेहतरी का, इंप्रूवमेंट का रास्ता दिखा रहा है? ये मेरे किसी काम का है या नहीं? पेड़ पे तो फल भी टंगे होते हैं और कीड़े भी चल रहे होते हैं। कीड़े थोड़ी उठाकर जेब में रख लेते हो, फल ही तोड़ते हो ना खाने के लिए। इस ख्याल का सबसे बड़ा मकसद क्या है आने का? सिर्फ नकारात्मकता, जो बीत गया खत्म हो चुका। इसकी जरूरत ही क्या है मेरे मन को, मेरी बुद्धि को, मेरे जीवन को? यह क्यों आया है? मुझे परेशान करने, हैरान करने आया है, मेरी मदद करने आया है? इससे मुझे क्या मिलेगा, क्या एक्स्ट्रा मिलेगा? मतलब ही बन जाओ ना, फायदा ढूंढो ना। दुनिया से फायदा ढूंढ रहे हो, अपने मन से फायदा नहीं ढूंढ रहे। क्या ये इस ख्याल के आने का सही समय है? क्या इस समय इस ख्याल के लिए कुछ हो सकता है? ये मौसम इस ख्याल का है भी या नहीं? बिन मौसमी फल क्यों खाऊं मैं? रात को दो बजे दिन के काम के ख्याल आएंगे तो दो बजे क्या कर सकता हूं? कुछ भी नहीं। नींद हराम कर सकता हूं ताकि कल भी ताकत कम रहे, उस काम को अच्छे से ना कर पाऊं। तो अभी इस समय इस ख्याल की मेरे जीवन में रेलेवेंस नहीं है। इस पर मुझे इस समय कुछ भी नहीं करना, सुबह उठकर करना है। मुझे अभी इस ख्याल का इंतजार करना है। अभी ये काम का नहीं है, दिन में काम का होगा, तब फैसला करेंगे, तब सोचेंगे। ज्यादातर ख्याल सिर्फ इमोशनल आउटबर्स्ट होते हैं, भावनाओं की चिंगारी होती है, उनका कोई मतलब नहीं होता। किसी से लड़ाई होगी गुस्से में, उनके खिलाफ जो ख्याल आ रहे हैं वो बेमतलब है, इमोशनल आउटबर्स्ट है। सब कुछ त्याग देने का ख्याल आ गया, फिर से फेल हो गया, सब छोड़ दो, इमोशनल आउटबर्स्ट है, रेलेवेंट ख्याल नहीं है, उस पर चिंतन नहीं करना। एहसास करो कि ये इमोशनल आउटबर्स्ट है, हो गया, बीत जाएगा, कोई बात नहीं, एक्शन नहीं लेना इस पर। ये सोचो कहीं ये ख्याल बार बार तो नहीं आ रहा, एक जैसा तो नहीं आ रहा। एक बार इस पर एक्शन ले चुका हूं या फैसला कर चुका हूं नहीं एक्शन लेना, फिर दोबारा बार बार आ रहा है, तो मुझे इसको इग्नोर करना है, बहने देना है। ये किसी काम का नहीं है। जितनी बार आ सकता आएगा फिर बीत जाएगा। हर बार उसको रिस्पॉन्ड नहीं करना, हर बार इसका फोन नहीं उठाना। साथ ही कुछ भी बोलने से पहले सोचना, मैं अपनी बातों को रिपीट तो नहीं कर रहा, बार बार एक ही शब्द तो नहीं कह रहा। एक बार कह दिया, दो बार कह दिया, बहुत है, चुप रहना बेहतर है। जो भी मैं शब्द कहूंगा उनसे कुछ रिजल्ट आना चाहिए, प्रॉब्लम सॉल्व होनी चाहिए, कोई मकसद पूरा होना चाहिए। बहसबाजी के लिए कोई भी शब्द मुझे नहीं कहना है, लूप किसी भी शब्द से, विषय सर्कल किसी भी शब्द से नहीं बनाना, जिसका कोई हल ना हो वो बात नहीं करनी। तुमने क्यों कर दिया ये, उससे गलती हो गई, जान के करी नहीं, तुमने कैसे कर दिया ये, अब क्या करोगे कि आगे से ये चीज ना हो, ये है सही बात। कुछ भी बोलने से पहले ये जरूर सोचना कि इन शब्दों का प्रभाव मेरे जीवन पर कितने दिनों तक पड़ेगा, खासकर नकारात्मक शब्दों का। अभी मैं बोल दूंगा, अभी मुंह से निकल जाएंगे, बहुत मन कर रहा है, पर कितने दिनों तक इनका प्रभाव मुझे सहना पड़ेगा। ये एक आकर्षक सामान है जो बहुत लंबी ईएमआई पे खरीद रहे हो। एक महीने, दो महीने अच्छा लगेगा, पाँच साल तक जब किश्तें भरनी पड़ेंगी ना, नानी याद आ जाएगी। या ये सोच लो कि इन शब्दों के इंपैक्ट से, प्रभाव से मुक्त होने के लिए मुझे कितना लंबा समय लगेगा, कितने प्रयास करने पड़ेंगे। अपने आप जबान रुक जाएगी। दोस्तों, आपके शब्द बेहद कीमती हैं, आपके प्रतिनिधि हैं, आपके बहुत से काम कर रहे हैं, उनको हराम का माल मत समझो, वो एक महँगा हीरा है। तो कोई भी ख्याल उत्पन्न हो रहा है मन में तो सोचो क्या ये ख्याल इस लायक है कि मैं अपने कीमती शब्दों को इस पर बर्बाद करूँ, या ये टुच्चा है, बेकार है। किसी को गाली देने का ख्याल आपको आनंद जरूर दे सकता है, पर आपके शब्दों की गरिमा को गिराएगा। तो आनंद लेना है, अपनी गरिमा बनाए रखनी है। हमेशा कोई भी ख्याल पैदा हो, उस पर एक्शन लेने का मन हो, कर्म करने का मन हो, कुछ बोलने का मन हो, यह जरूर सोचना कि क्या ये सिर्फ इंस्टेंट रिलीफ दे रहा है, पेन किलर का काम कर रहा है कि तुरंत मुझे आराम दे देगा, या फिर मुझे लंबे समय के लिए सही कर रहा है, आराम दे रहा है, मेरी मदद कर रहा है। क्योंकि पेन किलर जितना फायदा करती है उससे ज्यादा डैमेज कर जाती है। समस्या का हल ढूंढना है, लंबे समय का फायदा देखना है, लंबे समय का सुख देखना है, तब शब्दों को बाहर लाना है। आपके जो शब्द बनते हैं आपके ख्यालों से ही बनते हैं। तो जब भी कोई ख्याल आए, कुछ बोलना हो, तो ये याद करना, ये सोचना, इस ख्याल का जो सबसे कीमती शब्द है, जो सबसे कीमती सोच है, वो जरूर बाहर आनी चाहिए। कई बार ऐसा होता है, हम बोलना कुछ चाहते हैं, बोल कुछ और देते हैं, बेमतलब की बातें बोलते रहते हैं और भूल जाते हैं कि मकसद क्या था। होता है ना सबके साथ, पूरी कहानी कह दी पर मेन जो बात थी वो करना भूल गए, यार ये तो बोला ही नहीं। तो जब भी कोई ख्याल आ रहा है, सबसे पहले सोचो सबसे जरूरी इसमें विषय क्या है, चीज क्या है, सबसे पहले उसको बोलना है। किसी की शादी का कार्ड देने गए, पूरी शादी की डिटेल बता दी, फंक्शन कैसे कैसे हैं, क्या क्या होना है, ये नहीं बोला कि आप सह परिवार जरूर आना, बाद में फिर फोन करते रहोगे। तो सबसे जरूरी काम था यार इनविटेशन देना, उसके बाद डिस्कशन करो। इंटरव्यू देने भी जा रहे हो तो सब इंटरव्यू पूछते हैं अपने बारे में बताओ, दिमाग में रखो सबसे जरूरी बात क्या बतानी है, सबसे जरूरी स्किल क्या बताना है, उसके बाद अपनी कहानी बताना। क्या ये जो ख्याल आ रहा है, ये शब्द जो मैं कहने जा रहा हूं, ये सिर्फ शिकायत तो नहीं है, ब्लैबरिंग तो नहीं है, बड़बड़ तो नहीं है, कुछ काम की है भी या नहीं है। कुछ भी बोलने से पहले हमेशा ये सोचो क्या मेरा ख्याल कंप्लीट है, सेटिस्फैक्ट्री है, फैक्चुअल है, तथ्य पर सच्चाई पर आधारित है, सिर्फ मेरा बिलीफ तो नहीं है, जो भी इंफॉर्मेशन मेरे पास है वो पूरी है, और कुछ ज्ञान तो अर्जित नहीं करना ये बोलने से पहले, कहीं मैं अज्ञानी साबित तो नहीं हो जाऊँगा। तो अगर डेटा रेलेवेंट है, सही तथ्य है, तब उस बात को आगे लेकर आओ। अपनी सोच को कभी भी तथ्य मत समझना दोस्तों। आपको ऐसा लगता है इसलिए ये तथ्य है, इसलिए कोई भी बात मत कहना।
ज्यादातर ऐसी बातें एम्बेरसमेंट लेकर आती हैं, आप गलत साबित होते हो। आपको लग रहा है कि इस साल हिल स्टेशन पर ठंड कम पड़ी है, पहाड़ों पर ठंड कम पड़ी है, कोई पहाड़ी इंसान आया, पहाड़ों में रहने वाला इंसान आया, इस बार तो आया ठंड पड़ी नहीं, वो हंसेगा, बोलेगा तुम क्या पहाड़ों में रहकर आए हो, कौन से स्टेट्स देखे हैं तुमने, कौन सी जगह की बात कर रहे हो, यहां ठंड में मेरी जान निकल गई। किसी को भी जवाब देने से पहले अपने आप से जरूर पूछ लेना, क्या मैंने इनको ध्यान से सुना, पूरी तरीके से सुना, क्या जो मुझे समझ में नहीं आया मैंने इनसे पूछा, तब मैं जवाब देने का हकदार बनता हूं, वरना चुप रहना बेहतर है। जब भी मैंने डिबेट में पार्ट लिया ना, तो मेरा एक उसूल था, सिर्फ एक छोटी सी ओपनिंग स्टेटमेंट दे दो, उसके बाद पहले कुछ लोगों को सुनो, बहुत ध्यान से सुनो, उनके विचारों को आंको, उनकी सोच को आंको, फिर जवाब दो। बोलने की जल्दी मत करो। मुझे कॉन्कर नहीं करनी डिबेट, मुझे सही शब्द कहने हैं, सही जवाब देने हैं, तर्कपूर्ण जवाब देने हैं। तो पहले सुनो लोगों की मंशा को, उनकी सोच की गहराई को, उनकी समझ को समझो, देखना कितना बेहतरीन जवाब दे पाओगे। क्या मैं बोलने की बहुत जल्दबाजी तो नहीं कर रहा, मैं अर्जेंसी में तो नहीं हूं। कुछ भी शब्द बोलने से पहले आपका मन शांत होना चाहिए, क्लियर और धीरे बोलना है, अपनी बात को एग्जैक्टली सही तरीके से दूसरे इंसान तक पहुंचाना है। जल्दी का काम शैतान का ही होता है, मूर्खों का ही होता है। जितनी जल्दी करोगे चीजें मिस करोगे, चीजें गलत बोलोगे, कहोगे कुछ वो समझेगा कुछ। जल्दबाजी कोई नहीं कर। ये जो मैंने बातें बोली है बहुत साधारण है, हर इंसान के मन में होती है पर बाहर नहीं आ पाती। इन पर चिंतन करना, मनन करना, सोचना, ख्यालों में, शब्दों में बहुत इंप्रूवमेंट आएगा, पूरी पर्सनैलिटी में इंप्रूवमेंट आएगा। Thank you and all the best.